डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए, ये वीडियो जो है आप लोग को क्लास 10वीं के हिंदी भाग 2 यानी वार्णिका के पाठ जो है आप लोगों को 4, जिसका नाम है नगर। नगर नगर पाठ में आप लोगों को जो भी प्रश्न उत्तर आते हैं एग्जाम में वो सारा का सारा हम बता देंगे इस पाठ में, और पूरा का पूरा हम कहानी आप लोगों को समझाएंगे ताकि आप लोगों को किसी को भी कहीं से भी कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए आप लोग समझिए, यहाँ पे आप लोगों को हम सबसे पहले लेखक के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम आप लोगों को पाठ में जो कहानी दिए गए हैं उसमें उसके बारे में जानेंगे। तो देखिए, इससे पहले आप लोग एक पाठ, दो पाठ और तीन पाठ नहीं देखे होंगे तो वो तीनों पाठ का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, क्लिक करके बारी बारी से देख लीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं, यानी नगर। देखिए, पाठ का नाम जो है आप लोगों को नगर। ये पहला प्रश्न आप लोगों को दे सकता है कि नगर पाठ के लेखक कौन है, तो नगर पाठ के लेखक जो है सुजाता। कौन है? सुजाता। दूसरा क्वेश्चन ये दे सकता है तो सुजाता का वास्तविक नाम क्या है। चलिए अब यहाँ से शुरू करते हैं लेखक के जीवन परिचय। सुजाता का वास्तविक नाम एस रंगराजन है। सुजाता का जो वास्तविक नाम है वो एस रंगराजन है। एस रंगराजन, एस रंगराजन है। इनका जन्म, इनका जन्म 3 मई 1935 ईस्वी में चेन्नई, तमिलनाडु में हुआ था। अपनी रचना शैली तथा विषय वस्तु के द्वारा इन्होंने तमिल कहानी में उल्लेखनीय बदलाव किए हैं। इनकी रचनाएं खूब लोकप्रिय हैं। इनकी जो भी रचना है खूब लोकप्रिय है, यानी फेमस है, मतलब प्रसिद्ध है। इन्होंने कुछ अभिनय नाटक भी लिखे, कुछ नाटक भी ये लिखे हैं सुजाता, यानी कहने का मतलब है एस रंगराजन आप लोगों को, ठीक ना। इनके कुछ उपन्यास पे चलचित्र भी बने, चलचित्र मतलब फिल्म भी बना है, फिल्म भी बन चुका है। इनकी 25 से अधिक कृतियां प्रकाशित हो चुकी है, 25 से अधिक कृति जो है प्रकाशित हो चुकी है, छप चुकी है, जिनमें करयलान, सेन बक्पू, कनवुत, तोलीर सालय आदि उपन्यास काफी चर्चित और सम्मानित हुए। मतलब ये तमिल भाषा में ज्यादातर लिखे हैं और तमिल में ही फेमस हुए हैं। यह कहानी आधुनिक तमिल कहानियां नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया से संभार संकलित, संकलित है। इस कहानी के अनुवादन के ए जमुना है, के ए जमुना। ये कहानी का अनुवादन है। अनुवादन करने का मतलब यह है कि ये तमिल कहानी है, तो तमिल कहानी से मतलब ये हिंदी में उसका अनुवाद कौन किया, तो ये के ए जमुना। ये आप लोग को भाषा भी दिख रहा होगा, तमिल तेलुगु कहानी जैसा भाषा भी दिख रहा है, तो भाषा से पता चल रहा होगा। यही है आप लोगों को एस रंगराजन, यानी इनको सुजाता भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सुजाता। ये बात आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं आप लोगों को काल्डवेल के तुलनात्मक व्याकरण में लिखा है, मुदैरे पांडित पांड्य पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी है। मुदैरे जो है, मुदैरे मुदैरे मदुरै, मदुराई, ये भी आप लोगों को कहा जाता है। आप लोग नाम सुने होंगे या इसमें और भी नाम सुनेंगे। मदुरै, मदुरै जो है पांड्य लोगों की क्या है, दूसरी राजधानी है। हमारे देश में प्राचीन मानचित्रों में मथुरा नाम से भी उल्लिखित है। ये मदुरै जो है आप लोगों को मुदैरे भी कहा जाता है, आप लोगों को मथुरा नाम से प्रचलित है। जो नक्शा में है प्राचीन प्राचीन अगर मानचित्र देखिएगा तो उसमें मथुरा भी लिखा रहता है। अंग्रेजों द्वारा मदुरा और यूनानी लोगों द्वारा मेदोरा कहे जाने वाला नगर तमिल लोगों का मदुरै ही है। तो देखिए अंग्रेज लोग भी, अंग्रेज लोग बोलता था मदुरा और यूनानी लोग बोलता था इसको मेदोरा, मेदोरा। लेकिन जो तमिल लोग बोलते हैं क्या, मदुरै। क्या बोलते हैं, मदुरै। तो मतलब ये एक शहर है मदुरै, और मदुरै में ही माने अलग अलग थोड़ा बहुत लोग बोलता है, लेकिन आप लोग ये याद रखिएगा तो मदुरै एक शहर है, ठीक है। आप लोग को प्रश्न में दे सकता है, जैसे मान लीजिए कि जो ये कहानी नगर है, नगर जो है किस नगर के नाम पे बना है, तो मदुरै। लेकिन देता नहीं है एग्जाम में आप लोगों को, लेकिन ये आप लोग को एनसीईआरटी जब बुक में है तो आप लोगों को जानना अति आवश्यक है। आगे आप लोग को देखते हैं, समझते हैं कहानी। दीवारों पे छपे, दीवारों पे मोटे अक्षरों में छपे विविध वस्तुओं का विज्ञापन करने वाले तरह तरह के पोस्टर लगे हुए हैं। दीवार पे आप लोग देखिएगा तरह तरह के पोस्टर लगे हुए हैं। ये ऐसा शहर है जहाँ पे मतलब तरह तरह के पोस्टर लगा हुआ है। शहर में तो अक्सर लगा ही रहता है पोस्टर वगैरह। निजाम लेडी तंबाकू, निजाम ये जो है लेडी तंबाकू है, मतलब लड़कियों महिलाओं के ये पीने वाला तंबाकू है, सिगरेट जैसा। निजाम लेडी तंबाकू। एके ब्रांड ब्रेसियर्स, सावधान क्रांति की आग भड़क रही है। खास सभाएं, हाजी मूसा की कपड़ों की दुकान, हाजी मूसा की कपड़ा की दुकान भी यहाँ है, माने कपड़ों का सागर कहा जाता है। हाजी मूसा के जो कपड़ा के दुकान है उसको कपड़ों का सागर कहा जाता है। यहाँ तीस नौ तिहत्तर को नास्तिक लोग आग की हांडिया लेकर चलेंगे। यहाँ पे कुछ कुछ ऐसा ऐसा बात भी लिखा है ये सब इस शहर में।
आगे हम लोग देखते हैं, ये भी निजाम ही है, लेडी तंबाकू कहा जाता है। आगे देखते हैं आप लोग को, अब यहाँ से कहानी आप लोगों को शुरू होता है नगर पाठ। नगर पाठ में क्या घटना होता है, किसके साथ होता है, क्या हुआ, कैसे हुआ, हर चीज हम लोग को जानेंगे। इसमें पूरा तरह से आप लोगों को कहानी समझ में आ जाएगा। बस आप लोगों को करना ये है कि जैसे जैसे हम समझाते जाएंगे आप लोग अपने मन में काल्पनिक चित्र बनाते जाएंगे या कहिए कि फिल्म बनाते जाएंगे। मतलब हम जिस तरह से बताते जाएंगे आप लोग फिल्म बनाते जाइएगा। और फिल्म जब बन जाएगा तो आप लोग कभी भूलिएगा नहीं, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर एक बार फिल्म देख लेता है तो उसको अगला दृश्य क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है, हर चीज याद रहता है। तो फिल्म ही बनाइएगा अपने मन में, जैसे भी बनाया, बनाइएगा। अब बनाने के लिए आपका पूरा और पूरा फोकस मेरे बोले गए वाणी पे रहना चाहिए। आंख से आंख आप लोग मिला के ध्यान दीजिएगा ताकि आप लोगों को कहीं भी ध्यान न भटक पाए। और ये है कि आप लोग दूसरा बात मत सोचिएगा, कहीं घर के बात इधर उधर के बातें नहीं सोचना है। बाकी कहानी समझ में आ जाएगा तो कोई भी क्वेश्चन आप लोग से छूटेगा ही नहीं। एग्जाम के लिए भी आप लोगों के लिए बेस्ट है और पूरा कहानी जानने के लिए भी, ताकि आप लोग दूसरे को भी बता सकते हैं। चलिए हम इस तरह से आप लोग को बता देंगे ताकि आप लोग अपने दोस्त को बताना चाहते हैं ये कहानी तो चलते फिर फिरते घूमते रास्तों में ही बता सकते हैं। ऐसा ऐसा कहानी था ये पाठ में, तो पूरा का पूरा कहानी आप लोग को माइंड में छप जाएगा, छपवा देंगे। यहाँ पे चलिए आप लोग को शुरू करते हैं। मदुरै, मदुरै नगर में एक साधारण दिन, साधारण दिन मतलब नॉर्मल दिन, जैसे शहर का नॉर्मल दिन डेली जो चलता है वही दिन। ये नहीं है कि कोई खास दिन है या मेला है या कोई पर्व फेस्टिवल है, ये सब नहीं। साधारण दिन हमेशा की तरह सड़कों पे पर नालों के सामने मनुष्य के बदले घड़े लाइन बनाकर खड़े हैं। यहाँ पे घोड़े होगा, घड़े लिखा गया है, मिस टाइप हुआ है इसलिए। छोटे बच्चे टिटेनस जैसे भयानक रोग की चिंता किए बिना मिट्टी में खेल रहे हैं। छोटा बच्चा जो है टिटनेस के बिना टेंशन किए हुए मिट्टी में खेल रहा है। तो शहर में अक्सर ऐसा होता है, गली मोहल्ला या इधर उधर के जगह पे लोग खेलता है, घूमता है। पांडियन परिवहन निगम की बसें सर्वत्र स्वदेशी की भावना से युक्त डीजल का धुआं फैला रही है। ये सब शहर में होता ही है कि जो वाहन है ये डीजल का धुआं जो है फैला रहा है, शहर में फैल रहा है। कलफ लगी निकर कमीज पहने प्रोटीन की कमी से पीड़ित पुलिस वाले, प्रोटीन की कमी से मतलब जो कमजोर पुलिस वाले होते हैं, कमजोर पुलिस वाले इधर उधर जाने वाले वाहनों और मनुष्यों की गति को नियंत्रित कर रहे हैं। माने कोई सड़क अगर जाइएगा आप लोग नगर में यानी शहर में, तो आप लोग पुलिस को देखिएगा गाड़ी इधर उधर किनार करवा रहा है कि नहीं, ऐसा देखने के लिए मिल रहा है दृश्य। ऐसा मानो कि वे ब्राउनीय गति सिद्धांत का पालन कर रहे हैं। कौन गति? ब्राउनी गति। अब देखिए आप लोग ब्राउनी गति क्या होता है, तो ब्राउनी गति आप लोग नहीं जानते हैं तो समझ लीजिए। जैसे आप लोग ब्राउनी गति साइंस में पढ़े होंगे, तो साइंस में क्या होता है, कोई भी कण कोई भी कण किसी द्रव में घोलने पे और उसको गति कराने पे टेढ़े मेढ़े मार्ग में गमन करते हैं। टेढ़े मेढ़े मार्ग में मतलब मान लीजिए कोई कण यहाँ है तो यहाँ से ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, इस, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, माने किसी किसी भी तरह से जाएगा, मतलब इसका कोई निश्चित दिशा नहीं है। तो इसी तरह के जो गति हो रहा है शहर में हो रहा है। शहर में मतलब जो भीड़ भाड़ वाला इलाका है, कोई भी व्यक्ति जो सीधे चल सकता है, नहीं चल सकता है, कोई इधर कोई इधर, किसी को इस गली में जाना, किसी को इस गली में, तो ये इसी तरह से मार्केट बाजार या शहर में होते रहता है। लोग बरावनी गति में जाते हैं, कोई एक निश्चित आकृति में नहीं चलता है। ये नहीं है कोई सीधे जा रहा है या गोल गोल घूम रहा है, ऐसा भी नहीं है। क्या वहाँ पे धान वाला दमरी हो रहा है तो लोग गोले गोले घूमेगा, या मंदिर के परिक्रमा करने आया है तो गोले गोले घूमेगा, तो ये भी नहीं है। बस किसी तरह टेढ़ा मेढ़ा गमन कर रहा है, यानी बरावनी गति हो रहा है। आप लोग भीड़ बाजार में मार्केट में इस तरह से देखे होंगे आप लोग को, ऐसा ही शहर है, ऐसा ही आप लोग नगर है, देखने के लिए आप लोग को मिल रहा है। बस गाड़ी जो है ऐसा रुका रहता है, चलते रहता है, इस तरह से आप लोग को सड़क पे दिखेगा। आगे आप लोग को जानते हैं, यहाँ पे देखिए खादीधारी लोगों का एक जुलूस जो न न ज्यादा बड़ा था और न ही लंबा था। खादीधारी, खादीधारी मतलब नेता लोग, नेता लोग जो है खादी पहन के जुलूस निकाल रहा है। अक्सर शहरों में नेता लोग कोई ना कोई चीज के आंदोलन या किसी न किसी चीज के लेकर यात्रा करता है। महंगाई के लिए सरकार को कोसता हुआ सड़क की बाईं ओर मानो रेंग रहा था। माने ये जुलूस जो है रेंग रहा था, कौची को लेकर, महंगाई को लेकर सरकार से लड़ रहा था या आंदोलन कर रहा था। चप्पल रहित, चप्पल रहित रहित रहने का मतलब है अगर चप्पल सहित रहता तो चप्पल पहना हुआ, और चप्पल रहित है माने चप्पल नहीं है, रहित अगर आ गया तो समझो वो चीज नहीं है। तो चप्पल रहित गंवार लोगों की भीड़ मीनाक्षी मंदिर के स्तंभ से, स्तंभ से खड़े अनेक गोपुरम, सूखी हुई बैगे नदी का पुल, यही है मदुरै। यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे गोपुरम सुनने के मिल रहा है। गोपुरम क्या है? तो हम लोग के तरफ नहीं, हम लोग रहते हैं नॉर्थ में, नहीं उत्तर में, बता रहे हैं साउथ में, तमिल तमिलनाडु की तरफ चले जाएं तो वहां पे गोपुरम होता है। गोपुरम क्या होता है? तो मंदिर का सबसे प्रमुख द्वार, प्रमुख द्वार को गोपुरम कहा जाता है। हम लोग की तरफ बता रहे हैं तो लोगों को समझने के लिए गोपुरम इस तरह से समझ लो, जिस तरह से मान लो किसी गांव में या बड़े गांव में किसी शहर में जाने के लिए स्वागतम करके वेलकम करके लिखा रहता है गांव के नाम, यहाँ पे कुछ लोगों का नाम आसपास में रहता है और रोड के चारों तरफ से इस तरह से बनाया रहता है द्वार कहो कि, तो गांव का प्रवेश द्वार कह सकता है तो लोग उस तरह से बना हुआ तो लोग नवाडी गम्हरिया में देखा होगा। हम लोग के इलाका में सब लोग अपना अपना इलाका में देखा होगा, तो वो उसको ही साउथ में मतलब दक्षिण में गोपुरम कहा जाता है। तो ये गोपुरम बना हुआ है। अच्छा, नदी का पुल, यही मैंने मदुरै है, यही सब आप लोग को दिख रहा है, ठीक है। हमारी कहानी एक ऐसी लड़की से संबंधित है जो आज ही इस नगर में आई है। अब देखिए यहाँ से कहानी आप लोगों को एकदम ध्यान से सुनना होगा। हमारी कहानी जो है ऐसी लड़की से संबंधित है जो आज ही इस नगर में आई है। मतलब कोई लड़की है इस नगर में आ रही, वो तो शहर का परिचय था, तो शहर में ये ये चीज देखने के लिए मिल रहा है, उससे कोई क्वेश्चन नहीं पूछने वाला है, इससे कोई क्वेश्चन पूछने वाला नहीं है। हाँ पूछ देगा तो याद तो है ही, अभी सुने तो हम लोग ऐसा थोड़े हैं कि गांजा पी के सुन रहे थे, सब लोग ध्यान दे, ध्यान दे के सुन रहा था, सब लोगों को याद भी होगा। जैसे दे देगा कि शहर में ए, नग, नगर पाठ में, नगर पाठ में जो नगर के बारे में बताया गया है कि लोग इधर इधर उधर गमन करते हैं तो किस गति में करते हैं, तो ब्राउनी गति, रेखीय गति, दोलनी गति, वृत्तीय गति, कौन गति? ब्राउनी गति। लोग ब्राउनी गति में गमन कर रहे थे। तो ऐसा ऐसा दे भी दे तो क्या फर्क पड़ता है, हम लोग सुन लिए मतलब याद हो गया, हम लोग सुने हैं तो ऐसा थोड़ा है कि भूल जा रहे हैं। तो देखो अब इसमें ऐसा कहानी हम लोग पढ़ने वाले हैं जो कि एक लड़की है जो इस शहर में क्या है, आज ही आई है, आज ही के दिन आई है। वल्लि अम्माल, यहाँ पे एक नाम सुनने के मिल रहा है वल्लि अम्माल, हमको पहले से पता है तो बता दे रहे हैं। वल्लि अम्माल जो है एक विधवा औरत है, वल्लि अम्माल जो है विधवा औरत है, एगो नाम सुनने के मिला। अभी आगे बढ़ते हैं। वल्लि अम्माल अपनी लड़की पपाती, दूसरा नाम सुनने के लिए मिला वल्लि अम्माल की लड़की जो है पपाती, माने एगो माँ है एगो बेटी है, माँ के नाम वल्लि अम्माल, अब लड़की के नाम पपाती है, के साथ मदुरै स्थित बड़े अस्पताल में बहिरंग रोगी विभाग के बाहर बरामदे में बैठी प्रतीक्षा कर रही थी। अब देख लो किस विभाग में, तो बहिरंग रोगी, बहिरंग रोगी विभाग में क्या कर रही है, बैठ के दोनों प्रतीक्षा कर रही है। पहले दिन पपाती को बुखार था, पहला दिन जो था पपाती को क्या हुआ था, बुखार हुआ था, बुखार था। उसे गांव के प्राइमरी हेल्थ सेंटर ले जाने पर वहां के डॉक्टर ने उन्हें डरा दिया। मतलब हर गांव में, हर बड़े गांव में, छोटा मोटा टोला में नहीं कह रहे, हर एक बड़े गांव में प्राइमरी हेल्थ सेंटर होता है। तेतराढ़ में भी है, हम लोग के यहाँ प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जो गोदाम पे तो लोग देखा होगा, नहीं है जानकारी नहीं है किसी को तो जान लो, मैंने प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, यहाँ पे जाके थोड़ा बहुत चेकअप करा सकता है। प्राइमरी मैंने फर्स्ट इलाज है समझ रहा है, वहां से बता देगा कि यहाँ जाइए चाहे जो भी जाइए, वहां से बता सकता है। तो यहाँ जो पपाती और पपाती की माँ वल्लि अम्माल, गई प्राइमरी हेल्थ सेंटर अपने गांव के पास, तो वो डरा दिया। वो, वो क्या कर दिया, उन्हें डरा दिया। वे बोले सुबह की पहली बस लेकर झटपट बड़े अस्पताल पहुंच जाओ। मतलब गांव की बात है, गांव की बात है। आ गांव में कराई बेचारी पपाती का मतलब इलाज कराने के लिए प्राइमरी हेल्थ सेंटर ले गई। कौन? उसकी माँ। उसकी माँ मतलब वल्लि अम्माल। वल्लि अम्माल अपनी पुत्री पपाती को लेकर गई है प्राइमरी हेल्थ सेंटर। तो प्राइमरी हेल्थ सेंटर वाला डरा दिया और कह दिया कि सुबह की पहली बस पकड़ो और शहर चले जाओ या मुदौरे चले जाओ या बड़े अस्पताल में पहुंच जाओ, ठीक है, माने पहली बस पकड़ के। तो एक तरह से कहो ना डर तो मन में हो ही ना गया। यहाँ देखो, पपाती स्ट्रेचर पर लेटी हुई थी। पपाती क्या थी? स्ट्रेचर पर लेटी हुई थी। छह डॉक्टर उसे घेरे खड़े। पपाती लगभग बारह साल की थी। पपाती कितनी साल की थी? बारह साल की थी। इसमें भी बारह साल की है, मंगू वाला में भी बारह साल की है। लेकिन जब शादी के बारे में सोचती है तो मंगू की बहन तो चौदह साल के बाद कहती है। तो इसमें मंगू वाला बात न लाए तो ही ठीक है। मंगू वाला कहानी हम लोग पढ़ गए, समझ गए, किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब इसमें जो है बारह वर्ष की लड़की है, कहते कि पपाती की उम्र क्या बताई गई है नगर पाठ में, तो वो बारह वर्ष। उसकी नाक दोनों ओर से छिदी हुई है। नाक जो है दोनों ओर, माने इधर भी इधर भी, दोनों ओर से छेदा गया नाक है। नाक की लौंग में जड़े मामूली नगीने अस्पताल के रोशनी में चमक रहे थे। नाक, नाक की जो लौंग, लौंग मतलब जैसे सोना का चांदी के लोग पहनता है या ऐसे भी नॉर्मली लोग पहन लेता है, तो वो जो नग था, नग मतलब जो ऐसे, ऐसे कांच जैसा होगा या जो भी सोना का ही होगा, तो वो चमक रहा है। क्या हो रहा है? चमक रहा है अस्पताल की रोशनी में। माथे पर विभूति का आड़ा तिलक लगा था, विभूति लगाया गया था, माथा, माथा पे तिलक लगाया गया था, ठीक ना। चलो यहाँ पे देखते हैं, छाती तक चादर उड़ाई हुई थी। छाती तक उन मैंने पपाती को चादर उड़ाया गया था। उसमें से बाहर निकले उसके हाथ दुबले पतले से लग रहे थे। मतलब पपाती के जो बाहर निकला हुआ हाथ था, ये, ये जिस, जिस तरह से चित्र में दिखाया गया है एकदम दुबला पतला था। बुखार के तेजी के कारण पपाती बेहोश सी पड़ गई थी। उसका मुंह खुला हुआ था। पपाती के जो है मुंह खुला हुआ था। अब बुखार के कारण क्या है, ये बेहोश पड़ गई थी। यही पपाती है, बारह वर्ष की लड़की है, पपाती है। अब कहो कि आपको सर कहानी में जो बताया गया फोटो जो है कैसे मिल गया, तो फोटो वो सच्चाई का नहीं है। ये फोटो जो है हम अपने से ऐड किए हुए हैं ताकि कहानी समझ में आए। एक, एक बार ऐसे ही पिछले साल लड़की को पढ़ा रहे थे तो वो बोल रही थी ना कि सर मतलब आप पापा ई पढ़ा रहे थे पहला, पहला पाठ में, तो पहला पाठ में है दही वाली मंगम्मा, तो वो पूछने लगे मंगम्मा के आप घर देखे हैं क्या? तो मंगम्मा के हम घर नहीं देखे हैं, उस टाइप का फोटो हम ऐड ही किए हैं ताकि जस्ट उसी जैसा लगे और उसी जैसा तो लोगों को समझ में भी आए। लगता भी है, लग भी रहा था, इसमें भी वैसा ही है, जस्ट तुम लोग को फोटो ऐसा ऐड किया हुआ ताकि तुम लोग को उस टाइप का माहौल लगे, माहौल लगेगा कि हाँ ये कहानी में ऐसा ऐसा ही हुआ होगा जिस तरह से फोटो ऐड किए हुए है, ताकि तुम लोग को हेल्प के लिए ही तो किया गया है, ताकि तुम लोग पढ़ पाओ, समझ पाओ, अच्छा समझ पाओ। अब देखो तो पपाती के जो हाथ है दुबले पतले से लग रहे हैं और बुखार से तेजी से क्या है पपाती बेहोश पड़ी सी हुई है, जो कि इस हालत में उसका मुंह खुला हुआ है, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं। बड़े डॉक्टर ने उसका सिर घुमाकर देखा, बड़े डॉक्टर जो है उसका सिर घुमाकर देखे, आंखों की पलकें को उठाकर देखा, गालों को उंगली से दबाकर देखा। माने गाल को उंगली से लोग ऐसे डॉक्टर लोग चेक करता है, दबा के देखता है क्या हुआ, क्या कैसे है। खोपड़ी को उंगलियों से ठोक कर उसका परीक्षण किया, खोपड़ी को भी ठोक कर ऐसे ऐसे परीक्षण करता है, जांच करता है। डॉक्टर लोग का अपना अपना विधि व्यवस्था होता है जांच करने का। बड़े डॉक्टर विदेश से शिक्षा पाकर लौटे थे। अब देखो लो, जैसे अस्पताल में जाने के बाद मान लो बहुत सारे डॉक्टर होते हैं, तो उसमें से जो बड़ा डॉक्टर है, बड़ा डॉक्टर जो है विदेश से शिक्षा पा के आए थे, स्नातकोत्तर कक्षाओं को पढ़ाते थे, वे प्रोफेसर थे। उनके चारों ओर खड़े डॉक्टर उनके छात्र थे। मतलब एक डॉक्टर जांच कर रहे थे पपाती को, और जांच कर रहे थे, तो इसके लिए यहाँ पे फोटो दिख रहा होगा आप लोगों को यहाँ पे। तो जो, जो डॉक्टर थे क्या थे, स्नातकोत्तर को पढ़ाते थे, मतलब ये एक प्रोफेसर थे, और बाकी सब जो थे इनके क्या थे, स्टूडेंट थे, मतलब ये विद्यार्थी थे इनके। उनके चारों ओर जो उनके माने चारों ओर जो खड़े डॉक्टर थे वो क्या थे, उनके छात्र थे। वे बोले एक्यूट केस ऑफ मेनिनजाइटिस, रोग का नाम बताएं, मेनिनजाइटिस, नोटिस दी। यहाँ पे अब देखो आगे बढ़ते हैं। वल्लि अम्माल न समझ में आने वाली उनकी बातों को सुनती हुई अत्यंत चिंतित होकर अपनी पुत्री को एक टक देख रही थी। अब ये डॉक्टर साहब बोले इंग्लिश में, इंग्लिश में ये शब्द बोले, आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा कि acute case of meningitis notice दी, ठीक। तो ये बात नहीं समझ में आई वल्लि अम्माल को, मतलब वल्लि अम्माल पढ़ी लिखी नहीं थी, तो वो अपनी पुत्री, माने पुत्री कहने का मतलब है पपाती को एक टक देख रही थी। चारों ओर बड़े डॉक्टर ने बारी बारी से आकर ऑप्थल्मोस्कोप की सहायता से उस लड़की की आंखों के भीतर के भाग का परीक्षण किया। ऑप्थल्मोस्कोप जो है आंख के परीक्षण करने वाला यंत्र है। तो लोग जैसे स्टेथोस्कोप देखा होगा, डॉक्टर जो कान में लगाता है और ऐसे हमेशा ईयरफोन के जैसा तो लोग देखा होगा, हमेशा रखता है डॉक्टर, उसको स्टेथोस्कोप कहा जाता है। उसके हृदय की गति जांच की जाती है, है कि नहीं? लेकिन ये है ऑप्थल्मोस्कोप जो आंख की परीक्षण करना होता है। तो सब डॉक्टर बारी बारी से जांच किए। टॉर्च से रोशनी फेंक कर वह देखा कि उसकी पुतलियां हिलती है या नहीं, माने पुतली हिल रहा है कि नहीं, काम कर रहा है कि नहीं सही से। टॉर्च से रोशनी फेंकता है उस पर, अगर लाइट जाएगा आंख पे तो थोड़ा बहुत नहीं नहीं है, आंख चकमका जाता है, चकमका नहीं वही होता है, पुतली हिलता है। तो वो जांच किया। फिर अपनी अपनी कॉपियों पर आवश्यकता अनुसार टिप्पणियां भी लिख ली, अपना अपना बात तो लिख लिए, क्योंकि डॉक्टर लोग को सीखना होता है क्या क्या हुआ है, कैसे कैसे ठीक करना है, क्या हुआ है, हर चीज डॉक्टर लोग के जो भी स्टूडेंट था, छात्र था, लिख लिया अपना। बड़े डॉक्टर बोले, कह दीजिए कि इसे एडमिट कर ले, हिंदी में बोले कह दीजिए कि एडमिट कर ले। वल्लि अम्माल ने बारी बारी से उनके चेहरों की ओर देखा। डॉक्टरों में से एक बोला, अब देख लो वल्लि अम्माल तो बेचारी अब एडमिट करने के बाद कर रही, वो भी नहीं समझ पा रही हम कैसे करें क्या करें, क्योंकि एकदम अनपढ़ जैसी थी। अब बड़े अस्पताल में चली गई थी, तो बड़े अस्पताल में गई थी, उसको पता नहीं चल रहा था। तो मैंने बड़े डॉक्टर तो बोल दिए एडमिट करो, क्या करो, एडमिट कर लो। तो वल्लि अम्माल क्या कर रही है, बारी बारी से देख रहे थे। एक डॉक्टर उनको बोलते हैं, एक डॉक्टर में से एक बोला, डॉक्टर में से क्या एक बोल रहा है, तो देखो, माता जी इस लड़की को तुरंत अस्पताल में भर्ती करना होगा। वह देखिए वहां जो सज्जन बैठे हुए हैं उनके पास जाइए, अपनी चीट कहाँ है, मैंने आपकी चीट कहाँ है, मैंने ये कह के पूछने लगा कि आपकी चीट कहाँ है। ये डॉक्टर बता दिया कि वो जो, जो सज्जन बैठे हैं आप जाइए उनके पास। आ, मैंने जो भी मतलब बताता है डॉक्टर के, डॉक्टरी या हॉस्पिटल का हर चीज का प्रोसेस होता है, ऐसे थोड़े कोई डॉक्टर आएगा चेक करेगा जाओ घर, तो, तो कोई कुछ के दवाई दे देगा पता नहीं चलेगा, हर चीज की जांच करना होता है। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। वल्लि अम्माल के पास चीट नहीं थी, चीट मतलब कुछ पुर्जा उर्जा तो था नहीं। कोई बात नहीं वे दे देंगे, अरे यार तू चल बाबूजी इस तरफ से। वल्लि अम्माल ने बड़े डॉक्टर की तरफ देखते हुए पूछा, बाबूजी बच्ची अच्छी हो जाएगी ना? मैंने वल्लि अम्माल पूछी कि बच्ची अच्छी हो जाएगी ना? लेकिन डॉक्टर लोग थोड़ा बहुत इधर उधर के अपने में बात कर रहे थे, जो कि ए, पपाती को, और ये पपाती तो मान लो स्ट्रेचर पर लेटी हुई थी, ये तो बताया गया है ना, ए, माने ए, पपाती की जो माँ है वल्लि अम्माल, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या बातें हो रही है। चल देखो, पहले इसे एडमिट करवा दे। मैं बड़े डॉक्टर क्या बोले, पहले इसको एडमिट करवाओ, भर्ती करवाओ, हम इसकी देखभाल करेंगे। कौन बोला? डॉक्टर, जो मेन डॉक्टर थे, बड़े डॉक्टर थे, वो बोले कि हम इसकी देखभाल करेंगे। डॉक्टर धनशेखरन, इस केस को मैं स्वयं देखूंगा। डॉक्टर धनशेखरन, नाम सुन लो, डॉक्टर धनशेखरन। हालांकि ये सब प्रश्न उतना देता नहीं है गहराई से, क्योंकि मान लो तुम लोग इस तरह से पढ़ ले रहे हो हिंदी, बहुत लोग अपने से पढ़ता है, हो सकता है किसी को कुछ समझ में आए नहीं आए, गाइड पढ़ के काम चला लेता है। बहुत लोग, बहुत लोगों लोग जो है, तुम लोग ही अपने स्कूल में पता करना कौन हिंदी पढ़ा हुआ है, किसी के जुबान से, मुंह से, चाहे जैसे भी, बस क्वेश्चन आंसर पढ़ लिया हो गया, चाहे अपने से पढ़ लिया होगा, बस यही होता है। तुम लोगों को पढ़ने के लिए मिल रहा है हर चीज। यहाँ पे आगे देखो, दूसरे लोगों द्वारा घिरे हुए वे किसी मंत्री की तरह वहां से चल दिए। मैं डॉक्टर जो है, डॉक्टर को सब लोग, उनके विद्यार्थी लोग घेरा हुआ था, तो क्या कर दिए, मैंने चल दिए। मैं कि, कि, किसके तरह, किसी मंत्री की तरह। डॉक्टर धनशेखरन वहां बैठे श्रीनिवासन को सारी बातें समझाकर बड़े डॉक्टर के पीछे दौड़े। श्रीनिवासन ने वल्लि अम्माल की ओर देखा। श्रीनिवासन जो थे, देखे मैंने श्रीनिवासन का कोई व्यक्ति था, ए, क्या किए थे, श्रीनिवासन को समझा दिए थे। बड़े डॉक्टर क्या किए थे, मैं नहीं, ए, जो डॉक्टर धनशेखरन थे, डॉक्टर धनशेखरन श्रीनिवास को क्या कर दिए, श्रीनिवास को, श्रीनिवासन को समझा दिए कि इस, इसको ये रोग है, ये भर्ती कर लो जल्दी से, मैंने इलाज करेंगे हम, है ना, बड़े डॉक्टर। तो ये धनशेखरन जो थे बड़े डॉक्टर के पीछे क्या दौड़े, मैंने ये जो थे डॉक्टर धनशेखरन एकदम बड़े डॉक्टर नहीं थे, तो डॉक्टर धनशेखरन जो थे एक डॉक्टर ही थे, ध्यान देना। तो डॉक्टर धनशेखरन जो थे श्रीनिवासन को समझा दिए ये बात, और समझा के अब बड़े डॉक्टर की तरफ दौड़े। तो, तो देखो श्रीनिवासन ने वल्लि अम्माल की ओर देखा, माने बली, वल्लि अम्माल को देखे, मैंने कहे कि, कहे कि वल्लि अम्माल को ही तो बताना था, समझाना था, जमा कर भर्ती करवाना था। अम्मा इधर आओ, तुम्हारा नाम क्या है? अरे ओ हरामजादे, वो रजिस्टर उठा दे। देखो तो ये बात इन लोगों के बीच में नहीं हुआ है, ये नहीं है कि मैंने वल्लि अम्माल बोल, बोल रही है चाहे कुछ पूछ रही है, मतलब डॉक्टर लोग किसी किसी को जैसे एक साथ कई लोगों से बात करता है लोग। तो ये जो जो श्रीनिवासन थे, श्रीनिवासन बुलाए किसको, वल्लि अम्माल को। तो वल्लि अम्माल इधर, इधर आओ, तुम्हारा नाम क्या है?
तो डॉक्टर किसी और को बीच में डांटने लगे, लगे अरे ओ हरामजादे, वो रजिस्टर उठा दे। तब देखो तो ये नाम अपना बीच में बताने बताने लगे। ये बात दूसरा के लिए बोले हैं कौन, ये बोले हैं श्रीनिवासन, बोले हैं दूसरा के लिए। और यहाँ तक ही तो लोग मैंने वल्लि अम्माल और श्रीनिवासन की बात है। तो बल वल्लि अम्माल क्या कर रही है, ब, बलियमा क्या बोल रही है, बलियमा। तो, तो ये देखो फिर श्रीनिवासन पूछ रहे हैं, चिट बनाना था ना, पुर्जी बनाना था ना, तो ये पूछ रहे हैं पेशेंट का नाम, क्या चीज पूछे, पेशेंट का नाम। तो, तो यहाँ पे देखो पेशेंट का नाम, तो क्या कह रही है कि वे मर चुके हैं। वल्लि अम्माल कह रही है कि वे मर चुके हैं। पेशेंट मतलब रोगी होता है, तो रोगी का नाम पूछ रहे हैं श्रीनिवासन, किससे, वल्लि अम्माल से। लेकिन जो वल्लि अम्माल कह रही है वे मर चुके हैं। वल्लि अम्माल को हमको लगता है समझ में आ गया होगा, हस्बैंड के बारे में पूछ रहे हैं। पेशेंट मतलब हस्बैंड, तो हस्बैंड समझ के ये बोल रहे हैं कि वे मर चुके हैं। तो श्रीनिवासन ने सिर उठाकर देखा, मैंने ऐसा नहीं है कि मैंने पुर्जी पे लिख रहे थे, पुर्जी पे इस तरह से लिख रहे थे, आ, पूछ रहे थे, तो मैंने कह रही है ना कि वे मर गए, तो श्रीनिवासन देखने लगे उसकी तरफ, तो पेशेंट के नाम हम पूछ रहे हैं, तो पेशेंट के नाम कहते कह रही मर गए है, पेशेंट तो अभी जिंदा है तभी तो लोग इलाज कराने आया है। आगे देखो, मतलब ये अनपढ़ थी, मैंने समझ में इसको नहीं आ रहा था। पेशेंट यानी रोगी, किसे भर्ती करना है पूछे श्रीनिवासन, तो ये बता रही है मेरी बेटी को, तो कह रहे हैं नाम क्या है, तो जी वल्लि अम्मा, अपना ही नाम बता दी। फिर क्या श्रीनिवासन क्या पूछे, नाम क्या है, तो ये जी वल्लि अम्मा, अपना नाम बता दी। तो ये श्रीनिवासन कह रहे हैं क्या मजाक कर रही है, तेरी बेटी का नाम क्या है, तो कह रही है पपाती। क्या बताई, पपाती, जो कि अब सही बताई नहीं। तो थोड़ा अनपढ़ में यही होता है, बहुत सारा बातों को एक ही बात को कई बार समझाना पड़ता है। पपाती, हे ईश्वर ये ले, मैं चिट दे दिए, ये ले, इस चिट को लेकर सीधे चली जा। मैं चिट बना के क्या कर दिए, दे दिए। वहां सीढ़ियों के ऊपर एक सज्जन कुर्सी पे बैठे मिलेंगे, वे लोगों से वेतन आदि के बारे में पूछताछ करते हैं, उन्हें यह चिट दे देना। मैंने श्रीनिवासन जो थे एगो चिट बनाए, चिट मैंने पुर्जी बनाए, और पुर्जी बना के दे दिए कि जाओ एगो सीढ़ी के पास सज्जन बैठे हैं उसी को दे देना, और वो वेतन वेतन के बारे में पूछेंगे। वेतन मतलब जो इनकम होता है ना, जो मान लो कितना रुपया महीने कमाते हैं तुम्हारे हस्बैंड या तुम्हारा कितना कमाई है जो भी, तो ये सब मैंने पूछते हैं, पूछताछ करते हैं, उनको ये चिट दे देना।
बच्ची का क्या होगा, तो मैंने ये पूछी कौन, हाँ वल्लि अम्मा पूछी, चाहे बली अमाल, वल्लि अम्माल पूछी कि बच्ची का क्या होगा। ठीक है, हम तो चिट लेकर जा रहे हैं, बच्ची का क्या होगा, तो वो कह रहे हैं बच्ची को कुछ नहीं होगा, उसे यहीं लेटी रहने दे, मैंने यहीं छोड़ के जा, तू चिट लेकर जा, काम करा जल्दी जल्दी। तेरे साथ कोई नहीं आया, मैंने पूछ रहे हैं श्रीनिवासन कि तेरे साथ कोई नहीं आया है, तू जा, यहाँ विजय रंगम कौन है, यहाँ विजय रंगम कौन है। वल्लि अम्माल पपाती को अकेली छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, क्यों? क्योंकि पपाती उसकी पुत्री थी, पुत्री बीमार थी, बेहोश की हालत में थी, तो इसलिए छोड़ के नहीं जाना चाहती थी, लेकिन फिर भी जाना तो था ना भर्ती करवाने के लिए। वहां की लंबी कतार देखकर वह वहां फैली एक विशेष गंध के कारण जी मिचलाने लगा। मैं हॉस्पिटल में समझती हूँ किस तरह से गंध आएगा। उसे अपने मृत पति पर बहुत गुस्सा आया। मृत पति मतलब जो उसका पति मर गया था उस पर गुस्सा आया, तो इस हालत में हमको छोड़ के अकेला चला गया, हम अकेले क्या क्या करें, तो मतलब पति पे उसको गुस्सा आया, मृत पति पे। वह चिट लेकर सीधे चली गई। चिट लेकर क्या की, सीधे चली गई। कुर्सी खाली पड़ी थी, कुर्सी जो थी खाली पड़ी थी, जहाँ चिट लेकर गई ना, क्योंकि श्रीनिवासन भेजे थे जाओ चिट लेकर श्रेणी के पास, वहां पे कुर्सी पे सज्जन बैठे होंगे, वेतन वेतन के बारे में पूछते हैं, उनको चिट दिखा देना। तो ये मैंने जब कुर्सी पे मैंने गई तो कुर्सी खाली पड़ा था, मैंने ये जो चिट लेकर दिखाने गई तो कुर्सी खाली पड़ा था। उसकी पीठ पर धूल जमी हुई थी। पास बैठे एक व्यक्ति को उसने चिट दिखाई, उन्होंने कुछ लिखते हुए कनखियों से इस चिट की ओर देखा। जैसे कोई कुर्सी पे अलग व्यक्ति था, तो ये वल्लि अम्माल जाके चिट दिखा रही है उ, उसी को, क्योंकि जो जिस पे भेजा गया था वो तो सीट खाली था, तो मैंने उस कुर्सी पे कोई नहीं था, केवल लाइन लगा हुआ था, मैंने कहीं गया हुआ होगा, जो चिट लेता है वो कहीं गया हुआ होगा, तो गया हुआ होगा तो दूसरा के दिखाई, दूसरा लोग कॉपी अपना लिख रहा था, तो इसे कनखी से, कनखी से उसका चिटवा देखा है ना, तो कनखी से चिट देखा। माँ जी तनिक ठहरो, उन्हें आने दो। माने वो व्यक्ति कहा कि माँ जी तनिक, तनिक ठहरो, आने दो, क्योंकि वो समझ गया कौची करवाना है, वेतन वगैरह के बारे में पूछना था, वो उस कुर्सी पे नहीं था, तो बगल वाला बताया तनिक आने दो ठहरो, कहकर खाली कुर्सी की ओर संकेत किया। माने खाली कुर्सी को मैंने तनिक माने उनको आने दो। वल्लि अम्माल के मन में अपनी बेटी के पास लौट जाने की तीव्र इच्छा जगी। उस अनपढ़ स्त्री के हृदय में इस प्रश्न ने अत्यंत विशाल रूप ले लिया, मैं यहाँ प्रतीक्षा करूं या बच्ची के पास लौट जाऊं। मैंने फिर ये सोचने लगी तब ठीक है, मतलब ये कुर्सी खाली है, हम यहाँ रुकें कि अपना बच्ची के पास हम चले जाएं। बच्ची मतलब हाँ पपाती।
उस, उसे यह पूछते हुए डर लग रहा था कि क्या उन्हें आने में बहुत देर लगेगी। मतलब ये वल्लि अम्माल सोच रही थी, मतलब नहीं है, मन में उसको डर लग रहा था, मतलब अनपढ़ थी, डर लग रहा था कि पूछे हम कि उनको आने में देर लगेगी कि क्या होगा। वेतन के बारे में पूछताछ करने वाले ये सज्जन अपने भांजे को भर्ती करवाकर आराम से लौटे। जो वेतन के बारे में पूछने वाले थे सज्जन, जो कुर्सी खाली पड़ी थी उस कुर्सी पे आए, लेकिन अपने भांजे के भर्ती कराने के लिए वो गए थे उधर, आराम से एकदम भर्ती करा के आए। आकर कुर्सी पर बैठे, उन्होंने तीन बार नसवार ली, फिर रुमाल का रस्सी से, रस्सी की तरह बटकर नथुनों में डालकर सुरसुराकर चुस्त होकर बोले, देखो भाई, तुम लोगों को लाइन बनाकर खड़े होना चाहिए, फतिंगे की तरह झुंड बनाकर चले आओगे तो कैसे काम चलेगा। माने वो व्यक्ति आया कुर्सी पे बैठा, नाक में जो रुमाल डाल के सुरसुरा के एकदम छींक छाक के एकदम अच्छा से बैठा, फ्रेश हो गए, है ना। आ तब पूछा, मैंने मैंने बोला कि देखो भाई तुम लोग ऐसे मत आओ, लाइन बना के आओ। क्या कि वो भी व्यक्ति अगर मान लो कुर्सी पे बैठ रहा है तो देख रहा है कि अगर इधर उधर इधर उधर कोई लाइन बना के नहीं है तो फिर उसको भी दिक्कत होगा, तो वो बोलने लगा कि लाइन बना के आओ तुम लोग। तीस मिनट तक इंतजार करने के बाद वल्लि अम्माल के हाथ की चीट को जैसे किसी ने छीन सा लिया। मैं तीस मिनट इंतजार की, जो चीट वल्लि अम्माल हाथ में ली थी, जो कौन चीट बना के दिया था, श्रीनिवासन, श्रीनिवासन चीट बना के जो दी थी वो चीट जो है छीन लिया, वल्लि अम्माल के हाथ से किसी ने छीन लिया। इस चीट पर तो डॉक्टर साहब ने दस्तखत ही नहीं है, जाकर डॉक्टर साहब से साहब के दस्तखत करवा ला। मुझे इसके लिए कहाँ जाना होगा, तू कहाँ से आई है, मैंने वो पूछने लगा व्यक्ति, मैंने वल्लि अम्माल तू कहाँ से आई है, तो मुनान डिप्टी से, है ना, मुनान डिप्टी से। तो यहाँ पे देखो गांव के नाम जो है मुनान डिप्टी है, क्या है, मुनान डिप्टी से। तो, तो, तो ये कह रहा है अच्छा मुनान डिप्टी से कहकर क्लर्क जोर से हंसे, फिर बोले अपनी वह चीट मुझे दे दो। मैंने क्लर्क बोला कि अपनी वह चीट मुझे दे दो। उसने दोबारा अपनी चीट उन्हें दी, मैं दोबारा दिखाई, उन्होंने उसे उलट पलट कर देखा।
तो फिर पूछे, क्या कि वो वेतन के बारे में ही पूछ रहे थे, तो पूछे तेरे पति का वेतन कितना है, तेरे पति का वेतन कितना है वो पूछे, तो कह रहे वे मर चुके हैं, है ना। तो ठीक है, वो समझ गया। फिर पूछा कि तेरा तेरा वेतन कितना है, माने कोई तुम्हारा पति नहीं कमाते हैं तो तू कमाती होगी, तेरा वेतन कितना है। तो, तो ये कह रही है वे मर चुके हैं। वल्लि अम्माल फिर से कह रही है मर चुके हैं, मतलब नहीं समझ पाई अच्छा से। उसकी समझ में नहीं आया कि वह क्या करे, महीने में कितने रुपए कमाती है। उन्हें ये बात फिर से पूछे, महीने में कितने रुपए कमाती। जब फसल काटते, ये वल्लि अम्माल कह रहे, जब फसल काटने जाती हूँ तब वेतन के रूप में धान मिलता है। मतलब इससे नहीं है, देहात में कटनिहार लोग होता है, बहुत गरीब लोग जो काटता है दूसरे की धान तो धान मिलता है, तो वही कह रही है तो धान मिलता है। दूसरे मौके पे बाजरा, हम लोग की तरफ गेहूं मिलता है, है कि नहीं, रागी आदि मिलता है। तो मैंने ये सब बताई, मैंने, मैंने वेतन के बारे में इसको कंफर्म, क्योंकि नौकरी जॉब थोड़े था कि इसको महीना मिलता है तो इसको पता रहेगा। रुपए नहीं मिलते तो अच्छा अच्छा ये तेरा वेतन नब्बे रुपए लिख देता हूँ। मैंने वो व्यक्ति बोला कि नब्बे रुपया तोरा मैंने तुम्हारा वेतन लिख देते हैं, मैंने चीट पे लिखना था ना आखिर एक महीने में। तो, तो मतलब वो औरत मतलब जो वल्लि अम्माल है सुन के मैंने उसको अजीब लगा, चाहे जो भी लगा होगा, तो ये कह रही कह रहे हैं जो जो चीट पे मैंने वेतन के बारे में पूछते हैं, वो क्या कह रहे हैं, घबरा मत, तुझसे पैसे नहीं लेंगे, ले इस चीट को लेकर यहाँ से सीधे जाकर बाएं हाथ के तरफ मुड़ जा, दीवार पर तीर का निशान बना होगा, वहां तू 48 नंबर कमरे में चली जा। 48 नंबर मैंने कमरे में जाने के लिए कहे किसको, वल्लि अम्माल को, जो वो चीट के पूरा चेक करके वेतन के बारे में पूछ के वेतन के बारे में लिख के चीट दे के कह दिए ना कि जाओ तुम 48 नंबर कमरे में। कहा जाओ जाओ 48 नंबर। अब 48 नंबर उसको पढ़ने तो नहीं ना आएगा क्योंकि वो अनपढ़ है। अब भेज दिए जाओ 48 नंबर कमरे में, आ कहाँ जाओ तो जाओ सीधे जाकर बाएं मुड़ जाना, अब बाएं मुड़ के दीवार पे एगो तीर बना हुआ, आ तीर पे वहां से चल जाना 48 नंबर कमरा पे। अब बताओ इतना बता दिए, अब अनपढ़ वो भूल गई बेचारी, अब भूल गई तब देखो कहाँ जा रही है, कैसे भूली, आ क्या हुआ अस्पताल में इसके साथ, वो वही चीज इसमें बताया गया है। यहाँ पे समझते हैं, वल्लि अम्माल ने इस चीट को ले, चीट को दोनों हाथों में ले लिया। क्लर्क ने उसे जो संकेत दिए थे उसने उसके सरल मन में और अधिक उलझना माने उलझन पैदा हो गई। मैंने जो चीज मैंने बताए थे तो इधर जाना है वहां जाना है, संकेत दिए थे जहां जाने के लिए क्लर्क दिया था, तो वो क्या कर दी, भूल गई। अब भूल गई तो क्या हो गया, उन, उसके मन में उलझन पैदा हो गया। हवा के झोंके में पड़े कागज के टुकड़े की तरह इधर उधर अस्पताल में मैंने इधर उधर भटकती फिरी। वह पढ़ना नहीं जानती थी।
उस समय उसके ध्यान से यह बात उतर गई कि 48 नंबर वाले कमरे में जाना है। अब पढ़ना जानती ही नहीं है तो 48 भी भूल गई, नहीं तो किसी से पूछ भी लेती 48 नंबर कौन है। अब 48 नंबर भी भूल गई। लौटकर उस क्लर्क से दोबारा कुछ पूछते हुए उसे डर लग रहा था। मैंने सोची लौट कर आएंगे फिर पूछेंगे, तो उसको डर लग रहा था। तो मैंने पूछते वक्त, क्योंकि मैंने अनपढ़ होती है तो अनपढ़ डर, डरपोक भी ज्यादातर होती है, ये इसको पढ़ने नहीं आता था 48 नंबर। अब भूल भी गई तो 48 नंबर में जाना है। अचानक उसने अपने पास से दो रोगियों को एक ही स्ट्रेचर पर ले जाते देखा। दो रोगी को एक ही स्ट्रेचर पर ले जा रहा था तो वो देखा, उसमें एक बैठा हुआ था और दूसरा अधलेटा अवस्था में पड़ा था। दोनों की नाक में नली मैंने डाली हुई थी, नली डाली हुई थी, मैंने ऑक्सीजन के पाइप पे डाला होगा। दूसरी ओर एक ट्रॉली में एक चौड़े मुंह वाला बर्तन में सांभर मिला भात ले जा रहे थे। कुछ सफेद टोपीधारी लोग दिखाई दिए, नर्स कंपाउंडर ये सब था। सभी प्रकार के सुसज्जित सफेद कोट पहने, स्टेथोस्कोप, यहाँ पे स्टेथो होगा, स्टेथो, स्टेथोस्कोप को माला की तरह नाले में, गले में डाले कुछ डॉक्टर डॉक्टरियां सामने से निकली। पुलिस वाले, चाय कॉफी वाले, नर्स, सभी लोग सभी दिशाओं में आ जा रहे थे। वे लोग जल्दी में थे, माने जल्दी जल्दी आ रहा था जा रहा था, और सबका अपना अपना काम रहता है। उन्हें रोक कर कुछ पूछते हुए उसे डर लग रहा था। उसकी समझ में नहीं आया कि वह उनसे क्या पूछे। माने वल्लि अम्माल को डर लग रहा था पूछने में, और पूछे भी तो क्या पूछे, उसको ये भी समझ में नहीं आ रहा था हम पूछे तो क्या पूछे। अब पूछते हुए इसको डर लग रहा था क्योंकि सभी जल्दी जल्दी में थे, जा रहे थे आ रहे थे। आइए अपने बेटी को छोड़ के आई थी, ये बात का भी चिंता था, और इसको रूम नहीं मिल रहा था, और ये जो कमरा नंबर था वो भी भूल चुकी थी। किसी एक कमरे के सामने लोग भीड़ लगाए खड़े थे। एक कमरा के सामने क्या थे लोग, भीड़ लगाए खड़े थे। वहां एक आदमी उसके हाथ की चीट की तरह पीले रंग की बहुत सारे चीटें जमा किए हुए था। माने एगो आदमी था, माने जिसे पीला रंग के चीट मिला था, याद रखना ना, तो इसे पूछेगा नहीं, प्रश्न नहीं पूछेगा, टेंशन मतलब। पीला रंग के चीट मिला था तो वो चीट जो है एक आदमी बहुत तरह के माने बहुत लोगों का पीला रंग के चीट तसीला हुआ था, ले लिया था। तो, तो उसके माने ओर देखी, उसने अपनी चीट उस आदमी को दे दी। अब बताओ, चीट कहीं जांच ही नहीं कराई, आदमी को दे दी। उसने बिना देखे उसकी चीट लेकर रख ली। ये अनपढ़ थी, चीट दी और चीट लेके रख भी लिया बिना देखे। बाहर बेंच पर बैठे सभी अपनी बारी की प्रतीक्षा कर रहे थे। वल्लि अम्माल को पपाती की चिंता सताने लगी, क्योंकि प्रतीक्षा करें कि मान लो उधर जो बेटी को छोड़ के आए हैं उस बात को भी चिंता सता रही थी। लड़की वहां अकेली पड़ी है। जिस आदमी ने चीट इकट्ठी की थी वह एक एक करके नाम लेकर पुकार रहा था और उन्हें उसी क्रम में बैठता जा बैठाता जा रहा था, मैंने करम बाई करम करके बैठाता जा रहा था। जो चीट मैंने तसीला था, चीट तसील के मैंने क-, मैंने नाम ले लेके बुला रहा था, उसी क्रम में क्या कर रहा था, बैठा रहा था, बैठाता जा रहा था। चीट पर पपाती का नाम पढ़कर वह बोला, इसे यहाँ क्यों लाई? चीट देखी तो मेनिंजाइटिस का रोग है, तो ये मैंने हो सकता है दूसरा दूसरा रोग के वो तसील रहा होगा, तो ये कह रहा है, वो कह रहा है ना कि इसे यहाँ क्यों लाई, ले इसे, इसे सीधी लेकर चली जा। और वह चीट वल्लि अम्माल को वापस दे दी। आधा घंटा हुआ घूम फिर के इधर उधर करके फिर से वो चीट दे दिया। इस पर वह बोली, बाबूजी मेरी समझ में नहीं आया कि मुझे कहाँ जाना है। कुछ सोचकर उसने उसके सामने से जाते एक व्यक्ति को रोक कर कहा, अमल राज। देखो अस्पताल में वो जो तहसील रहा था चीट, चीट बहुत सारा पीला रंग की तहसील था, ये वल्लि अम्माल दे दी थी बिना पूछे। आ, वो फिर लौटाया जब वो चीट, तो लौटाया तो ये कह रही वल्लि अम्माल ना कि बाबूजी हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हमको कहाँ जाना है, क्या करना है। तो ये वो, वो जो व्यक्ति था वो अमल राज को रुकाया, माने जो कोई व्यक्ति अस्पताल में काम करने वाला होगा। अमल राज माता जी को 48 नंबर के कमरा दिखा दे। वल्लि अम्माल से वह बोला, इस आदमी के पीछे पीछे चली जाओ, ये वहीं जा रहे हैं। मैंने 48 नंबर कमरे में अमल राज जा रहा था, तो मैंने ये बोला कि अमल, अमल राज 48 नंबर कमरा दिखा दो। उसे अमल राज के पीछे भाग भाग कर जाना पड़ा। वहां एक और बेंच पर दूसरे लोगों की भीड़ दिखाई दी। एक आदमी ने उसके हाथ की चीट ले ली। सुबह से भूखी होने के कारण और अस्पताल में फैली विशेष गंध के कारण वल्लि अम्माल का सिर चकराने लगा। अब घूमते घूमते अस्पताल में इधर जाते तो सिर चकराने लगा और उसके हाथ से क्या किए, किया एगो व्यक्ति कि चीट ले लिया है ना। आधे घंटे बाद उसका नाम पुकारा गया। वह कमरे के अंदर गई, कमरे के अंदर गई। आमने सामने दो लोग बैठे पेंसिल से कुछ लिख रहे थे। उसमें से एक व्यक्ति ने उसकी चीट अपने हाथ में ले ली और उसे उलट पलट कर ध्यान से देखा। मैंने उस व्यक्ति से क्या किया, मैंने वो चीट जो है अपने हाथ में लिया और उलट पलट के वो चीट देखने लगा। यहाँ से आगे देखते हैं। बहिरंग रोगी विभाग से आई हो, माने बहिरंग रोगी विभाग वाला जांच करता है ये सब मेनिंजाइटिस का केस, तो बहिरंग रोगी विभाग से आई हो, वह उसके इस प्रश्न का उत्तर न दे सकी, क्या कि अनपढ़ थी, उसको क्या पता। चीट पर लिखा है कि रोगी को एडमिट किया जाए। मैं बड़े डॉक्टर बोले थे एडमिट करने के लिए, खुद बड़े डॉक्टर उसके जांच करने वाले थे। इस समय जगह नहीं है, कल सुबह ठीक साढ़े सात बजे आ जाना, समझी। मैंने वो बोल दिए ना कि जाओ इस समय जगह नहीं है, मैंने जगह मैंने रूम नहीं है, जाओ साढ़े सात बजे कल सुबह आ जाना। बाबूजी कहाँ आना होगा, तो पूछी बाबूजी कहाँ आना होगा, तो मैंने वो कह रहे यही आना, सीधे यही आ जाना, समझी।
तो देखो ये तो जाने के लिए बोल दिया। उस कमरे से बाहर आते ही वल्लि अम्माल को अपनी बेटी पपाती की बहुत चिंता सताने लगी, जिसे वह लगभग डेढ़ घंटे से अकेले छोड़ आई थी। डेढ़ घंटा से अकेले छोड़ के आई थी तो चिंता सताएगी ही। वह उसके पास लौटने का रास्ता नहीं पा सकी। अब देख लो, डेढ़ घंटा तक वल्लि अम्माल अस्पताल में इधर उधर घूमती रही अपनी बेटी को छोके, फिर उसको अब अपनी बेटी की चिंता सताने लगी। अस्पताल के सभी कमरे एक जैसे ही थे। उसे लगा मानो एक ही आदमी घूम फिर कर अस्पताल के अलग अलग कमरों में बैठा हुआ है। एक वार्ड में अनेक रोगी लेटे हुए थे, जिनके हाथ में पैरों को ऊंचा करके उन पर एक वजन बांधा हुआ था। माने पैर हाथ टेढ़ा हो जाता है ना तो वजन बांधा जाता है। एक कमरे में क्रम से लेटे छोटे छोटे बच्चे मुंह बना बना कर रो रहे थे। छोटा छोटा बच्चा वाला जो विभाग होगा तो उसमें छोटा छोटा बच्चा मुंह बना के रो रहा था। मशीनों, रोगियों और डॉक्टरों की उस भीड़ में वह वापस लौटने का रास्ता न पा सकी। मशीन ये सब डॉक्टर इधर उधर तो वापस नहीं लौट पाई। वापस मतलब अपने बेटी के पास नहीं पहुंच पाई। उसने डॉक्टरानी के पास बुलाकर उस जगह की पहचान बताई। मैं जगह की पहचान बताई कि मैंने कहाँ पे मेरी बेटी थी, कोई डॉक्टरानी से पूछने लगी जहां से वह चली थी। वह डॉक वह बोली, डॉक्टर बीबी, वहां बहुत बहुत से डॉक्टर लोग मिलकर बातचीत कर रहे थे। एक आदमी ने मुझसे मेरा वेतन पूछा था। उसने यह भी बताया कि मुझे इलाज के लिए पैसे नहीं देने पड़ेंगे, मैं अपनी लड़की को वहीं छोड़ आई हूँ। मैंने वल्लि अम्माल कहने लगी डॉक्टरानी को, मैंने पूछी ओके तो देखिए हम बता रहे हैं कहाँ से आए हैं, मतलब वहाँ पे बहुत सारे डॉक्टर थे, बातचीत कर रहे थे। आ, ये एगो व्यक्ति वेतन के बारे में पूछ रहे थे, उनके पास ही मतलब हम अपना बेटी छोड़ा है उनके पास ही मतलब। तो इसको अब पता कैसे चलेगा कहाँ बता रही है, स्थान तो नहीं ना बताई कुछ, बस ऐसे ही अंदाजा बता दी। तो देखो डॉक्टरानी द्वारा बताए गए रास्ते से वह लौटी। मैं डॉक्टरानी बताई कि ठीक है ऐसे ऐसे चल जाओ जो भी। उस समय मुख्य द्वार पे ताला लगा हुआ था, ताला लगा हुआ था मुख्य द्वार पे। उसका मामूली सा डर भीषण भय में भावना में परिणत हो गया। वह रोने लगी। उसे बरामदे में बीचों बीच खड़े रोता देख एक आदमी ने उसे किनारे पर खड़े होकर रोने को कहा। देख लो, मैंने आदमी का किनारे होकर रोइए आप। तो देखो वहां के लोगों को उसका रोना शायद वहां फैली रोगाणुनाशक दवाइयों के गंध के समान सहज स्वाभाविक लग रहा था। मैंने कहने का मतलब दवाई की मैंने बेकार लग रहा था कि ये रो रही है बगल में, तो इसलिए लोग इनको मैंने बोल दिया कि आप साइड में हो जाइए।
कितना लोग गुस्सा भी करता है। पपाती पपाती मैं तुझे कहाँ ढूंढूं, क्योंकि ये खो गई थी पपाती, खो नहीं गई थी, ये खो गई थी, इसको पता ही नहीं था हम कहाँ हैं, हमारी बेटी कहाँ है। मैं अब कहाँ जाऊं, कहती हुई इस इधर इधर उधर घूमती फिरी। तभी उसे एक तरफ बाहर जाने का रास्ता दिखाई दिया। बाहर जाने का मैंने मेन गेट दिखाई दिया। अस्पताल से बाहर जाने का रास्ता, उस दरवाजे से सिर्फ अंदर के लोगों को बाहर जाने दिया जाता है। उसे याद आया कि उसने यह दरवाजा पहले भी देखा था। मैं शुरुआत में ही वो प्रवेश करने वाला द्वार देखी होगी, चाहे बाहर निकलने वाला, तो वो देखी उसको बाहर निकलने वाला दरवाजा। वह बाहर आई, उसे याद आया कि वह यहाँ से थोड़ी दूर चलकर दूसरे दरवाजे के अस्पताल के भीतर गई थी। वह उस ओर दौड़ी। दूसरे दरवाजे के पास पहुंचते पहुंचने पर उसे लड़की की बनी सीढ़ियों की याद आई, माने लकड़ी की, सॉरी लकड़ी की बनी जो सीढ़ी थी, सीढ़ी की याद आई। सामने उस सज्जन की कुर्सी खाली पड़ी थी जिसने वेतन आदि के बारे में पूछा था। मुझे वही जाना है, मैंने ये सोच ली कि जाना है मैं मुझे वहीं पे। वह दरवाजा बंद था। अब जाने वाला क्या था, दरवाजा बंद था। अंदर एक किनारे पर पपाती अब भी स्ट्रेचर पे आंखें मूंदे पड़ी दिखाई दी। अब उसको उसकी बेटी दिखाई दी, लेकिन दरवाजा क्या था, बंद था। बाबूजी बाबूजी जरा दरवाजा खोलिए, मेरी बेटी अंदर है। मतलब ये बेटी को अपना चिल्लाने लगी, बोलने लगी कि मेरी बेटी अंदर है, दरवाजा खोलिए। तो कौची हो गया, हाँ तो दरवाजा मैंने बंद हो गया था, है ना, तो लोग दूसरा दरवाजा मत समझना। ठीक तीन बजे आना, माने वो बोला व्यक्ति कि ठीक तीन बजे आना, दरवाजा खुलेगा ना। इस समय सब कुछ क्लोज हो चुका है। क्या हो गया, क्लोज हो चुका है। अब दस मिनट तक उस आदमी से मिन्नतें करती रही। उसकी भाषा वल्लि अम्माल की समझ में नहीं आई। किसी व्यक्ति से पैसे पाकर उन्हें चूमकर उसने उ, उनके लिए दरवाजा खोला। मैंने किसी व्यक्ति ने पैसा दिया है जो भी, तो मैंने ये दरवाजा खोला। उस रास्ते से वह झटपट अंदर भागी, अपनी बेटी को उठाकर छाती से लगाया और अकेले ही जाकर एक बेंच पे बैठकर खूब रोई। बेटी के पास तो पहुंच आई, लेकिन खूब रोई, लेकिन अभी तक इलाज इसका नहीं हुआ था इसके बेटी का। बड़े डॉक्टर एमडी के छात्रों की कक्षा समाप्त कर एक कप कॉफी पीकर वार्ड की ओर चल दिए। माने जहाँ बड़े डॉक्टर जो थे कॉफी पीकर अब चल दिए, मैंने काहे के लिए, इलाज करने के लिए। काहे कि वही ना बोले थे भर्ती कराने के लिए, तो सोचे अब चलो इलाज करने हमको जाना है। उन्होंने सुबह मेनिंजाइटिस का जो केस देखा था वह उन्हें अच्छी तरह याद था, काहे कि उसी का शिक्षा लेके विदेश से आए थे, अब उसको ठीक करना था, है ना। उन्होंने हाल में ही ब्रिटिश मेडिकल जर्नल मैं उस रोग के कुछ नई दवाइयों के बारे में पढ़ा था। मैंने हाल में ही वो शिक्षा लेकर पढ़ के आए थे डॉक्टर। मैंने आज सुबह मेनिंजाइटिस का एक केस एडमिट करने को कहा था। मैंने बड़े डॉक्टर कहे, बाहर बारह साल की वह लड़की कहाँ है? मैंने ये डॉक्टर, मेन डॉक्टर जो बड़े डॉक्टर थे आके पूछने लगे कि मैंने मेनिंजाइटिस के केस देखा था, बारह साल की लड़की है वो कहाँ है? डॉक्टर साहब आज यहाँ कोई भी एडमिट नहीं हुआ। मैंने वो कहने मैंने लगे चाहे जो भी छो, छोटे मोटे डॉक्टर या अस्पताल वाले, तो कोई भी बारह साल की लड़की एडमिट नहीं हुई है। तो देखो बड़े डॉक्टर क्या कर रहे हैं, क्या एडमिट नहीं हुआ? मैंने उसे एडमिट करने को खास आदेश दिया था कि मैं भर्ती कराना है। धन धनशेखरन आपको याद है? याद है डॉक्टर साहब। मैंने पाल आ, आप जाकर पता करके आइए उस केस को उन लोगों ने कैसे मिस कर दिया। मैंने कहा, मैं बड़े डॉक्टर की उ, उस केस को कैसे मिस कर दिया, कि बहुत गंभीर बीमारी था। पाल सीधे नीचे गए। पाल मतलब कोई पाल जी पाल जी कहलाते होंगे मैंने अस्पताल में ही। और सीधे नीचे गए और उन्होंने आमने सामने बैठे दोनों क्लर्क को, यहाँ क्लर्क होगा, क्लर्कों से पूछताछ की, क्या करे बाबूजी, आप लोग एडमिट एडमिट लिखकर चिट पकड़ा देते हैं, यहाँ वार्ड में खड़े होने के लिए भी जगह नहीं है। वार्ड में खड़ा होने के लिए जगह भी नहीं है, आप लोग एडमिट एडमिट कह के क्या कर देते हैं, भेज देते हैं। स्वामी बड़े डॉक्टर साहब पूछताछ कर रहे थे। बड़े डॉक्टर जो है पूछताछ कर रहे थे उन लोगों से, क्या कि गुस्सा कर रहे थे, क्या कि उसको भर्ती करना था, ये लोग क्या कर दिया था, इधर उधर के बात घुमाने में रह गया। वे लोग उनके परिचित हैं, मैंने मैंने वे लोग बोले कि डॉक्टर से परिचित हैं क्या, मैंने जैसे चिन्हल पहचान है, तो तो, ये, तो दूसरा व्यक्ति कह रहा है हो सकता है, मैं क्या जानूं, है ना। किस ए, किसको ये बात बोला, वो जो क्लर्क जो था, दो क्लर्क था, दोनों क्लर्क से पूछताछ किए तो क्लर्क कह रहा है कि डॉक्टर साहब के कोई परिचित थे वो लोग, क्या डॉक्टर साहब किसे आ रहे हैं, चाहे पाल जी को भेजे हैं। पाल जी गए थे ना पता करने के लिए, तो पाल जी को तो, तो कह रहे हैं हो सकता है मैं क्या जानूं, ये लाइन पाल जी बोले होंगे, तो हो सकता है डॉक्टर के परिचित होंगे, मैं क्या जानूं। सुनो यहाँ पे, बारह साल की कोई लड़की मेरे पास नहीं आई है, हो सकता है उसके बदले कोई और आया हो। सही बात है, क्लर्क भी कहा कि बारह साल की लड़की मेरे पास नहीं है, कोई और आया होगा, उसकी माँ बहन चाहे जो भी आई आई होगी। मैंने सभी लोगों से कल सुबह साढ़े सात बजे आने के लिए कह दिया है, रात को दो तीन बेड खाली हो जाएंगे, इमरजेंसी हो तो पहले बता देना चाहिए। हाँ, इस बात का संकेत भी दे देना चाहिए कि बड़े डॉक्टर उस केस को केस में इंटरेस्टेड है। क्या है, इंटरेस्टेड है, मैंने दिलचस्पी रख रहे हैं उस केस को देखने के लिए। वे लोग उनके रिश्तेदार हैं। मैंने ये पूछा कि डॉक्टर साहब के रिश्तेदार है क्या।
वल्लि अम्माल की समझ में नहीं आया कि वह अगले दिन सुबह साढ़े सात बजे तक क्या करे। माने वल्लि अम्माल, अब वल्लि अम्माल को समझ में नहीं आया क्योंकि वल्लि अम्माल को क्या कह दिया गया था कि जाओ साढ़े सात बजे आना कल सुबह। अस्पताल के वातावरण में उसे अत्यंत भयभीत कर दिया। वह नहीं जान सकी कि उसे अपनी बेटी के पास रहने देंगे अथवा नहीं। क्षण भर के लिए वह कुछ सोचती रही, फिर उसने बेटी को उठाकर अपनी छाती से लगा लिया। उ-, उ-, उसके सिर को अपने कंधे से टिकाकर और हाथ पैर को लट-, लटकता छोड़कर वह उसे लेकर अस्पताल से बाहर आई। मतलब अब क्या कही, अस्पताल से बाहर आ गई। क्या है कि उसकी बेटी के तो इलाज हुआ नहीं था, तो अस्पताल से वो सीधा सीधा बाहर आ गई। पीले रंग की एक साइकिल रिक्शा पे सवार हुई। रिक्शे वाले ने इस अड्डा चलने के लिए कहा। माने स-, पीला रंग के रिक्शा पे सवार हुई और क्या है, माने बस अड्डा, यहाँ पे बस अड्डा जाने के लिए कही। अब क्या कि बस पकड़ के जाना था कहाँ, मुनिन ड्यूटी, मुनिन डिप्टी जाना था ना, क्योंकि उसके गांव था मुनिन डिप्टी में, तो वो अपने गांव के लिए निकल गई। तो ये देख लो, what nonsense, जो बड़े डॉक्टर हैं कह रहे हैं what nonsense, कल सुबह साढ़े सात बजे तब तक तो वह लड़की मर जाएगी। बड़े डॉक्टर डांट रहे हैं कलर को, उन लोगों को कि what nonsense, कल सुबह तक तो मर जाएगी, कल सुबह के लिए आने के लिए तो लोग कहा है। डॉक्टर धनशेखरन, आप स्वयं ओपीडी में जाकर देखिए, वह वहीं होंगी। इन दुष्टों ने वार्ड में कोई बेड खाली नहीं है क्या? हमारे विभाग के वार्ड में एक बेड खाली है, उसे वहां, अ, बेड दिलवा दीजिए, जल्दी कीजिए। मैंने डॉक्टर, बड़े डॉक्टर भेज दिए, जल्दी कीजिए, उसको चेक करना ही होगा। सुबह आने के लिए कैसे बोल दिए। ले, लेकिन ये क्या की, इधर वल्लि अम्माल क्या की थी, पीला रिक्शा पकड़ निकल गई थी, अस्पताल में नहीं थी, अब, अब अस्पताल में खुजवा रहे हैं। डॉक्टर साहब, उसे किसी के लिए रिजर्व करके रखा गया है। I don't care, I want that girl admit now, ना राइट now. बड़े डॉक्टर साहब आज तक इस तरह चिल्लाकर नहीं बोले थे, क्योंकि उसको चेक करना था, मैंने डॉ-, बड़े डॉक्टर को चेक करना जरूरी था। और तो डॉक्टर धनशेखरन पाल और हेड नर्स मिरांडा सभी घबरा कर वल्लि अम्माल को खोजते ओपीडी की ओर गए। इसे मामूली बुखार ही तो है, वापस मुनान डिप्टी ले चलती हूँ। ये बात कौन सोच रही है अब? वल्लि अम्माल। वल्लि अम्माल सोची चलो ये नॉर्मल क्या है, बुखार है, मुनान डिप्टी लेके चलते हैं, वहां के वैद्य जी को दिखा दे दूंगी, गांव के अस्पताल नहीं ले जाऊंगी, है ना। मैंने गांव के अस्पताल नहीं ले जाऊंगी, क्यों? क्योंकि वही तो डरवाया था, गांव के जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर वाला था वही डरवाया था। अब उसके पास भी नहीं ले जाएंगे, किसके पास ले जाएंगे? वैद्य के पास। ये सोचने लगी वल्लि अम्माल। वहां के डॉक्टर साहब ने ही तो मुझे डरा कर मदुरई जाने को कहा था। इसके माथे पर खड़िया मिट्टी का लेप कर दूंगी, ओझा से झाड़ फूक करवा दूंगी, सब ठीक हो जाएगा। साइकिल रिक्शा बस अड्डे की ओर बढ़ता जा रहा था। वल्लि अम्माल ने मन्नत मानी, यदि पपाती ठीक हो जाएगी तो वैदीश्वर वैदीश्वरन जी के मंदिर जाकर दोनों हाथों में रेजगाड़ी भरकर भगवान को भेंट चढ़ाऊंगी। मैंने ये मन्नत मांग रही थी तो बल, ये मे, मेरी बेटी पपाती जो है ठीक हो जाए किसी भी तरह से। तो ये पाठ बस ये खत्म हो गया इतना ही पे। उसका इलाज हुआ कि नहीं हुआ ये बात का पुष्टि ये पाठ नहीं कर, करता है, बस इतना पे ही ये पाठ खत्म हो जाता है। अब आप लोगों का जो भी है इसमें समझ में आ गया होगा कि पपाती क्या हुआ था, कहाँ पे गई, अस्पताल में क्या क्या हुआ, पपाती के संबंधित जो भी रोग है या उसकी रिश्ता में माँ है वल्लि अम्माल, डॉक्टर के बीच में क्या बातें हुई, कहाँ आने के बाद कही, अब कहाँ इलाज कराने के बाद सोची, हर चीज तू लोगों को बता दिए, समझा दिए, तू लोगों को समझ में भी आ गया होगा, तू लोगों को पाठ भी खत्म हो गया। इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न उत्तर है इंपॉर्टेंट तो लोग अपने आप करके देखोगे तो हो जाएगा आसानी से। इसमें जो भी है क्वेश्चन बैंक या गाइड वगैरह से क्वेश्चन आंसर तो लोग करके देखो, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का हर चीज बन जाएगा। लेकिन हाँ, करके जरूर देखना ताकि तो लोग एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है, तो इसलिए थोड़ा सा मेहनत इस पर कर लेना ताकि कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, इसके बाद हम अगले क्लास लेकर आते हैं, तो आप लोगों को अगले वीडियो में अगले क्लास में आप लोग जानेंगे पूरा का पूरा इसमें क्या चीज आप लोगों को अगला पाठ में जानना है, वो चीज अगले वीडियो में ही जानेंगे। आप लोग बस क्या कीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि हर वीडियो आप लोग को मिलता रहे। हिंदी के जितना भी है बारी बारी से मिलता रहेगा। प्ले लिस्ट बना गए उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, हम मिलते हैं अगले क्लास यानी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।